क्या खाना खाने के बाद पपीता खाना चाहिए? ये खाना खाने से पहले पपीता खाना चाहिए? क्या खाली पेट पपीता खाना चाहिए? या विरात को डिनर में पपीता खाना चाहिए? पपीते से जुड़े हुए इतने सारे questions हैं जिसके जवाब हम आपको इस वीडियो म में देने वाले हैं आप देख रहें NBT Life और मैं हूँ आपकी दोस्त सुनम तो दोस्तों पपीता खाना I think सबको ही पसंद होगा यह ऐसा fruit है जिसको लेकर काफी सारे questions सबके जहन में आते हैं मैंने भी जब weight loss करने की कोशिश की थी तब मुझे भी कईयोंने सजस्ट किया था कि पपीता खाओ खाली पेट खाओ सुबह खाओ दुपैर में खाओ रात को खाओ यह मेरे लिए भी confusion था सिर्फ पेट लॉस ही नहीं बलकि पपीता आपको कहीं सारे फाइदे पहुंचाता है जो मैं आपको वीडियो के एंड तक होते होते बता दूंगी लेकिन पपीता किन लोगों को खाना चाहिए और किन लोगों को नहीं यह भी एक question आता है अकसर जो pregnant ladies होती हैं उनको पपीता खाने के लिए मना किया जाता है और उनके पपीता खाना भी नहीं चाहिए लेकिन जो नॉर्मल डाइट में पपीता खाते हैं उनके लिए काफी फायदे मंद होता है तो दोस्तों जैसे की पहला question यह था कि क्या हम खाणा खाने से पहले पपीता खाए या खाना खाने के बाद और एक घंटे के बाद आप पपीता खा सकते हैं, यानि कि जब भी आप पपीता खाएं, उसके एक घंटे के आगे या एक घंटे के पीछे आप कुछ खाएं, उसके साथ नहीं, ये आपको नुकसान पहुंचा सकता है, तो दोस्तों जैसे कि हमें आप पता लग गया है कि के बारे में भी आपको बता देते हैं पपीते आपको बहुत जादा फाइदे पहुचाता है पहले तो यह आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है अगर आप अपनी डाइजिस्टर सिस्टम को अच्छा रखना चाहते हैं तो आप अपनी डाइट में पपीता जरूर श पहले से कब्स की दिक्कत है तो आप पपीता रोज खाएं और आप एक नियम बना लें कि आप एक टाइम बांध लें कि हम पपीता इस टाइम खाएंगे वो आपको बहुत फायदे पहुचाएगा और आपके एक बॉड़ी क्लॉक में शामिल हो जाएगा जिससे उसके जो भी न्यूट्रेंट्स है वो आपकी बॉड़ी को प्रॉपर मिलते रहेंगे महीं बदहजमी में भी आपको काफी फायदा पहुचाता है वो ऐसे कि अगर आपको खटी डगारे आती हैं आपका मन थोड़ा कच्छा रहता है आपको अच्छा नहीं लगता कुछ भी खाके तो आ आप पपीता जब भी खाएंगे तो आपको ये सारी दिक्कते नहीं होंगी या फिर आप रेगुलर डाइट में इसको शामिल रखेंगे तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं होने वाले हैं वहीं आपकी डाइजेस्टर सिस्टम को ये काफी हलका रखता है पेट साथ नहीं रहता और वो इस चीजसे काफी ज्यादा प्रॉबलम में आ जाते हैं पेट साफना होने से बहुत सारी प्रॉबलम्स क्रिए बालो का जھर्ना आप्कों का दर्द होना ये सारी चीज ने आपके पेट से जुड़ी होती हो ये आपको परेशान करती है तो पपीता आपके पेट को साफ रखता है जिससे आपकी ये चीजे जो हैं बाकी दिक्कते हैं वो आप तक नहीं पहुंचती हैं महीं पपीता इम्मुनिटी को भी बूस्ट करने में काफी फाइदे मंद हैं आप इसे किसी भी सीजन में खाएं आपकी इम्मुनिटी काफी बहतर हो जाएगी अगर आप इसे सर्दियों में खाते हैं तो ये आपको और फाइदा पहुंचाता है अगर आप इसे गर्मियों में खाते हैं तो भी आपको ये बहुत फाइदा पहुंचाता है क्योंकि गर्मियों में हम अपनी इम्मिनिटी को बूस्ट करने के लिए वो सारी चीज़े नहीं खा पाते हैं जो हम सर्दियों में खाते हैं क्योंकि सरदियों में हमारे पस और आपूशन रहते हैं, इम्यूनीटी बूस्ट करने के लेकिन गर्मिओं में अगर आप पापीता खाते हैं, तो आपकी इम्यूनीटी पर काफी फ़र्क पड़ेगा, आपको काफी बहतर महसूस होगा, क्योंकि इसमें काफी vitamins होते हैं जो आपकी immunity को boost करते हैं वही females के लिए काफी फायदे मंद होता है उन females के लिए जो गर्वती नहीं है क्योंकि गर्वती महिलाओं के लिए पपीते को खाना मना किया जाता है महिलाओं अगर इसे खाती हैं तो उनके periods के दर्द में उनको काफी relax मिलता है उनकी हड्यों पर इसका असर पड़ता है muscle pain जो होता है उसको भी काफी release करता है पपीता तो अपनी diet में आप periods के दौरान पपीता शामिल करेंगी तो आपको काफी फायदा पहुचेगा तो दोस्तों जहां हमने आपको पपीते के फायदे बताए वहीं हम आपको इसके थोड़े से नुकसान भी बताने वाले हैं क्योंकि यह बहुत जरूरी है जानना कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनने बिल्कुल भी पपीता नहीं खाना चाहिए जैसे कि मैंने आपको बताए कि pregnant ladies को तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए वहीं जिन लोगों को kidney की problem और पत्री की problem already है उन्हें भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें calcium जादा मातरा में होता है जो आपके kidney पर effect करता है इसके साथ साथ और भी ऐसे nutrients हैं जो आपके kidney पर effect कर सकते हैं अगर वो quantity में जादा हो जाए तो आप खा सकते हैं बट quantity में जादा हो जाए तो इस बात का ध्यान रखें और सबसे पहले आपने डॉक्टर की पीलिया के मरीजों को और अस्थमा के मरीजों को तो उन्हें भी यह अवाइड करना चाहिए अगर आप खा रहे हैं तो अपने डॉक्टर से जरूर पूछ लीजे या अपने खा लिया तो उसके बाद भी पूछ लीजे कि अब क्या करना है क्योंकि कभी-कभी नुक्सान प पहुचा सकता है क्योंकि हार्ट बीट को थोड़ा स्लो कर देता है और जिनका बीपी ऑल्रेडी डाउन होता है उनको यह नुक्सान कर सकता है तो प्लीज आप अपने डॉक्टर से एक बार जरूर सलह लें क्योंकि यह फल एक ऐसा फल है जो आपको बहुत सारे फायदे पह कर दाएगा साथ ही साथ nbt live को सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि इस तरह की amazing और informative वीडियो आप से मिसना हो जाए उसके लिए आपको क्या करना होगा उसके लिए आपको दबाना होगा बैल आइकन ताकि हमारी notification आप तक सबसे पहले पहुंचे